राम राम, सत श्री अकाल भाई सारे भाइयों ने। सब भाइयों का स्वागत है भाई आपके अपने YouTube channel Sukhbir Dhanda dairy farm पर। उम्मीद करते हैं भाई सब भाई ठीक हो गए, सब भाइयों का पशुधन भी स्वस्थ होगा भाई। आज का वीडियो है भाई भाई अपने dairyfarm से दो तीन दिन से थोड़ा बिजी चल रहे थे, कुछ भी लगा लो भाई, ये भैंसें लोड करनी थी या सिलेक्ट करनी थी। जो आप सामने भैंसें देख रहे हो भाई, इनमें पांच भैंसें आंध्रा के लिए लोड की हैं और चार को फीमेल थी और एक ये सामने देख रहे हो ये मेल काफ था। भैंसें सारी दुधारू थी भाई, अभी इनको किसी को चौदह किलो किसी को पंद्रह किलो दूध ऐसे तैयार था। उम्मीदें भाई देखो आगे जाके सेट होने पे सोलह सत्रह किलो दूध कम से कम देंगी ये भाई। उम्मीद कर सका पशुधन से। हाइट कोई बड़ी नहीं थी, छोटी नहीं थी, लेकिन नीचे का जो सिस्टम था वो बहुत साफ सुथरा था। और चुआई दुआई की भी ऐसी थी भैंसें की भाई बहुत मोटी चुआई की। और फीमेल काफ थी भाई इन चारों के नीचे। अडर की क्वालिटी भी बहुत अच्छी थी और थन भी बहुत बढ़िया लगे हुए थे। देखो बजट के हिसाब से पशुधन बहुत साफ सुथरा। आगे वाली देखें भाई, आगे एक पहलन झोटी थी जिसका अडर आप देख पा रहे हो, उसके आगे भी बहुत साफ सुथरे अडर की। ये मान लो भाई चौदह पंद्रह चौदह पंद्रह किलो दूध इनको सबको तैयार था। ये पहलन झोटी तो दांत ही चार थी भाई, और कल्ला कल्ला थन, अडर क्वालिटी भाई। ये आंध्रा में जा रही है भाई, ये हैदराबाद के पास गोलकोंडा ऐसे कोई जगह है, अपने मित्र हैं उनके पास जा रही है भाई। चलो भाई आगे अपने dairyfarm में रखें, अच्छा प्रॉफिट दे भाई, अपने को भी खुशी हो कि भाई पशुधन भाई के यहाँ पे गया था तो बहुत अच्छा रहा। पहले भी गई हैं भाई के पास तीन चार बार भैंसें, तो अच्छी रही भाई, अच्छा प्रदर्शन किया और अच्छा पशुधन भाई ने। अब की बार भाई बजट भी ठीक था और पशुधन भी अच्छा था। चारों का आप जो सामने देख रहे हो कटड़ियां हैं, चारों हेल्दी भाई, फुल हेल्दी, मानो दूध पिया हुआ। ये अकेला मेल काफ था भाई इनमें, तो चार वो कटड़ियां थी। साफ सुथरा पशुधन। कल परसों लोड कर दी थी ये शाम को, तो उम्मीद करते हैं भाई तीन चार दिन में स्टे कर करके भाई के पास पहुंच जाएंगी, क्योंकि देखो चार पांच पड़ाव में ही पशुधन पहुंच पावा है। तो हैदराबाद के पास जाएगी भाई गोलकुंडा में।
हाईटेक कंपनी की मिल्क पौंड का नाम था सूखी कैल्शियम। इधर ले आ दुर्गेशा भाई, ये देखिए इसमें भाई 80 ग्राम में कैल्शियम की मात्रा लगा लो, और इसमें ये विटामिन के टू सेवन, मनो सारी चीज़ें, phosphorus, chromium, vitamin D three, vitamin twelve, K two seven, मनो बहुत बढ़िया रिजल्ट है भाई, बहुत अच्छी है। और पाँच किलो की पैकिंग, एक किलो की पैकिंग, इसकी पंद्रह बीस किलो की भी पैकिंग आओ, अलग अलग क्वाल पैकिंग आओ इसकी, और रेट में भी जायज़ है। तो अपना बढ़िया यूज हो रही भाई, मिल्क पौंड का नाम था है और बढ़िया रिजल्ट है। धन्यवाद भाई सारे भाई का।
और जो भाई दो भैंसें ये जाएंगी भाई पंजाब में मुदकी गांव में। पहले भी भाई के पास अच्छा अच्छा पशुधन अपने यहाँ से मीणी झोटियाँ या और भैंसें बहुत अच्छी अच्छी जाती रही है। और ये पशुधन उसी टाइम अपने पास आया था और उसी टाइम लोड करके अपने मुदकी में है भाई, उनके पास जा रहा है। बहुत से भाई जानते भी होंगे भाई, बहुत साफ सुथरी भाई। दूसरे ब्यांत में सत्रह अठारह किलो दूध दिया हुआ है, अब ये बीस देगी या सत्रह अठारह देगी वो परमात्मा को पता। और भाई की मेहनत वैसे बहुत है, ये नहीं कि भाई मेहनत नहीं है। नीचे इसके मेल काप है और जैसे ये परसों ही ये भेजी है तो भाई उसी टाइम इसने शाम को बच्चा दिया था, दिन में अपन ले आए और भाई को भेज दी भाई। कल्ला कल्ला थन, रंग बहुत बढ़िया भाई। भाई पूंछ में थोड़ा घना वाइट बाल हो सके लेकिन साफ सुथरी भाई बॉडी बनतर जो दूध आरू भैंसे होया करे नहीं वो सारी क्वालिटी देखो कोशिश रहा है भाई। कई बार ये नहीं होता कि भाई ऊंचे बजट में अच्छी दुधारू भैंस आ जाए, कई बार बीच के बजट में भी आ जाए भाई, छोटे में तो कोई नहीं देता लेकिन कई बार बीच के में भी आ जाए। कई भाई सोचें कि भाई दूध तैयार है, वो दूध तैयार वाली ना मिल पावे भाई, उसका कारण रहा है कि भाई दूध तैयार वाली के बजट भाव अच्छे हो जे हैं और जो ताज़ा ब्याई हुई भैंसें हैं कई बार अपने घर पे आ गए या जो भाई लेके जाओ उनके घर पे तैयार हो जे हैं। मैंने भाई के पास एक भैंस भेजी थी पीछे, शायद सोलह सत्रह किलो दूध था, भाई के जाके उसने बाईस प्लस कर दिया था। आर्डर उर्डर की बहुत मजबूत थी, मैला मुल्ला भाई के वहाँ पे जाके लगी तो बहुत अच्छा पशुधन भाई कई बार मीडियम भाव में भी मिल जे है। और ये पशुधन देखो भाई आगे, ये भी तीसरे ब्यांत की है भाई, ब्याने वाली है, अभी लेगी आठ दस दिन ब्याने में। बॉडी बनतर इसकी भी सेम थी उसी भैंस की तरह भाई। आर्डर अभी ये आठ दस दिन में बनाएगी। और दूसरी बात ये सफ़र में चढ़ के आई तो पशुधन थोड़ा हा अपसेट हो जे है, लेकिन चलो परमात्मा सुख रखे भाई के सुख शांति पहुंची। और भैंस सेट है, पूंछ थोड़ी ज़्यादा वाइट है, बस माइनस पॉइंट यही है भाई। जैसा भी पशुधन हुआ है उसकी डिटेल आप टाइम टू टाइम आपको उसी तरह देते रहा भाई। जो पहले वाली झोटी ये दोनों ही साथ में आई थी और दोनों ही इकट्ठी ही मैंने सेल कर दी भाई। अपने प्रेम है भाई लोड करके इनको मुदकी पंजाब में भाई, जिला शायद मोगा पड़ा है भाई का, तो वहाँ पे भेजी हैं। एक भाई के मेरे मैट भेजने थे, वो चलो ध्यान में नहीं रहे, आगे गाड़ी आओगी कभी लोड होगा तो मैं जब भाई के मैट भी भाई वहाँ पर भेज दूंगा, क्योंकि देखो स्पेशल गाड़ी तो कभी भेजी नहीं जाती भाई। जैसे कोई भैंस जावा है या एक भैंस जा रही है उसमें पाँच सात दस मैटों की अरेंजमेंट कर दिया हम। तो आपको आज दिखाया गया पशुधन जो आंध्रा गया है या जो पंजाब में गई हैं, कैसी लगी हैं भाई कमेंट के माध्यम से अपनी राय ज़रूर दिया करो। और भाई ये देखें पीठ पूड़े की और हाइट लेंथ दोनों की सेम थी। तो धन्यवाद है भाई सारे भाइयों का वीडियो देखने खातर भाई।